मीठे लड्डू तो बहुत बार बना लिए, लेकिन आज बनाएँगे sugar free laddu, जो डायबिटिक पेशेंट आसानी से खा सकते हैं। सर्दी हो या सर दर्द हो, कमर दर्द हो या हड्डियों को मज़बूत बनाना है तो खाएँ ये लड्डू, बिना गुड़, बिना चीनी, बिना चाशनी के। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज के जो लड्डू है दोस्तों, वो बहुत ही पौष्टिक लड्डू है। आप इनका सेवन ज़रूर करें। एक बार जाती जाती ठंड में ज़रूर बनाकर रखें और महीने तक बड़े ही आराम से आप खा पाओगे। और दोस्तों, हम इन लड्डू को दो तरीके से बनाएँगे। बच्चे भी खा सकते हैं और बड़े भी। डायबिटिक पेशेंट भी खा सकते हैं और जिन लोगों को शुगर नहीं है, वो भी इसको खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं आज के दो तरह के लड्डू। यहाँ पर सबसे पहले मैंने लिया है तिल एक कप। ये दोस्तों काले तिल हैं। काले तिल वो ही नहीं होते जिनका रंग काला होता है, लेकिन दोस्तों जो काले रंग के तिल होते हैं वो तो हम पूजा पाठ के लिए मेनली यूज़ करते हैं, लेकिन जो ये तिल हैं इनको भी काले तिल ही बोला जाता है। ये सफ़ेद तिल से बहुत ही हेल्दी होते हैं, इसलिए जब भी आप यूज़ करें ना, सफ़ेद तिल छोड़कर इन तिल का ही इस्तेमाल करें। तो इस तरीके से मैंने लिया है एक कप तिल और एक कप लेंगे यहाँ पर मूंगफली। इस तरीके से लिए हैं मैंने दोनों। ये देखिए, अब इनसे हम रेसिपी बनाएँगे, वो भी बहुत ही हेल्दी और पौष्टिक। तो चलिए ले लेते हैं एक कढ़ाई। कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देते हैं गैस पर और इसमें डाल लेते हैं अपनी मूंगफली के गिरू, क्योंकि हमने इनको भूनना है। रोस्ट करके ही लेंगे हम मूंगफली को, नहीं तो इनमें कच्चा कच्चा स्वाद आएगा। तो इनको रोस्ट कर लेते हैं। दो से तीन मिनट आपके लग जाएँगे इनको रोस्ट करने में। और दोस्तों, आपने मीडियम फ्लेम पर ही इनको रोस्ट करना है, ताकि आपके जो गिरू है ये मूंगफली के, ये जले नहीं। तो इस तरह से करते करते ये ऐसे हो जाएँगे, इनके छिलके अपने आप ही हटना स्टार्ट हो जाएँगे। तो इस तरीके से दोस्तों आपने मूंगफली को भून लेना है, यानी रोस्ट कर लेना है इसको ड्राई रोस्ट। तो ये रोस्ट हो चुके हैं, देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको, बस इसी तरह। अब इनको थोड़ा सा ना ठंडा होने के लिए रख देते हैं साइड में। जब तक ये ठंडे हो, हम दूसरा काम कर लेते हैं। इसी कढ़ाई में दोस्तों हमने लेने हैं वही तिल। तिल को भी हमने ड्राई रोस्ट ही करना है, क्योंकि हम सारी चीजों को रोस्ट कर लेंगे तभी दोस्तों ये जो रेसिपी है वो थोड़े दिन चल पाएगी, नहीं तो जो कच्चे लेंगे हम ना तो उसका स्वाद आएगा और ना ही वो ज्यादा दिन चल पाएँगे। तो इस तरीके से ये भी आपने रोस्ट कर लेना है। जब ये रोस्ट होंगे ना तो इस तरह से थोड़े से फूले फूले से दिखाई देंगे, आप देख रहे हैं इस तरीके से। तो ये भी रोस्ट हो चुके हैं, इनको भी आप अलग बर्तन में निकाल के रख सकते हैं। तो अब क्या करेंगे दोस्तों, आपने लेने हैं वही मूंगफली के गिरू जो हमने अभी रोस्ट किए थे, थोड़े से ठंडे हो चुके हैं। इनको निकाल लेना है आपने किसी टावल पर, ताकि हम इनका छिलका हटा सके। दोस्तों जब मूंगफली का छिलका हटाना हो तभी ये मुश्किल सा काम लगता है, लेकिन इसको और ज़्यादा इजी बनाने के लिए हम इसे ऐसे कर रहे हैं। आपने किसी टावल पे, खुरदरे टावल पे डाल लेना है मूंगफली को और इस तरह से मसल लें। मसलने के बाद दोस्तों आपके जो छिलके हैं ये आसानी से रिमूव हो जाएँगे, आसानी से ये उतर जाएँगे, या फिर आप हाथ से भी इस तरह से करके आप इनका छिलका निकाल सकते हैं। तो बेटर तरीका तो यही रहेगा कि आप टावल में डालकर इनको ऐसे करके और इनका सारा छिलका निकाल लीजिए। देखिए दोस्तों, छिलका सारा अलग हो चुका है। अब दोस्तों इसको छान लें छलनी से, या फिर ऊपर नीचे करके आपका सारा छिलका निकल जाएगा। तो ये मैंने सारे छिलके निकाल लिए हैं। साफ साफ मेरे मूंगफली के गिरू हैं। इस तरीके से देखिए, दिखा रही हूँ मैं आपको। अब आपने क्या करना है, इनका बनाना है आपने दरदरा सा पाउडर। तो चलिए बनाते हैं इनका पाउडर। मिक्सी जार में डालकर इनका पाउडर बना लेते हैं। आपने मिक्सी चलानी है, बंद करनी है। इस तरीके से आपने इसका पाउडर बना लेना है। दो तीन बार चलाने से ही मिक्सी आपका पाउडर ये बन जाएगा। तो इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। देखिए कुछ इस तरह से मिला है ये पाउडर। बस दरदरा सा होना चाहिए, बिल्कुल महीन सा पाउडर हम नहीं बनाएंगे। अब इसी जार में दोस्तों हम डाल लेंगे तिल को। आधे तिल में ऐसे ही रखूंगी और आधे तिल का मैं पाउडर बना लूंगी। तो आधे तिल का पाउडर बना लेते हैं। ये पाउडर बन गया है और इसको भी डाल लेते हैं अपनी मूंगफली वाले पाउडर के साथ। और आधे तिल का मैं क्या करूंगी वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस पे। यहाँ पर दोस्तों मैंने ली है खजूर, इस तरीके से मार्केट से मिल जाती है आसानी से। अब इनका क्या करेंगे, इनको पहले तो हम अच्छे से धो लेंगे। धोकर दोस्तों साथ ही साथ आपने इनकी कैप से हटाकर इसको बीच में से काट कर इस तरीके से आपने अंदर से गुठली निकाल लेनी है। गुठली को अलग कर ले और ये वाले पीस अलग कर ले। तो इसी तरीके से आपने सारी खजूर को कर लेना है। कई बार क्या होता है, बची पड़ी रहती है खजूर, तो हम काट के देखते हैं अंदर कीड़ा वगैरह हो जाता है, तो वो आपने सारी चेक कर लेनी है। चेक करके ही लेनी है आपने ये खजूर, तभी ये हेल्दी बनेंगे लड्डू। तो इस तरीके से दोस्तों आपने सारी खजूर को कर लेना है अलग। अब क्या करेंगे, इनको डाल लेते हैं एक मिक्सी जार में। मिक्सी जार में डालकर दोस्तों आपने इसमें थोड़ा सा उबला हुआ दूध डालना है ताकि इसका फाइन सा पेस्ट हमें मिल जाए। आधा गिलास डाल सकते हैं आप दूध, या फिर आधे गिलास से भी कम आप दूध डाल सकते हैं। ये गर्म दूध है, थोड़ा सा हल्का सा ही गर्म होना चाहिए, ज्यादा गर्म ना हो, नहीं तो आपकी मिक्सी का जो ढक्कन होगा वो बाहर निकल आएगा। तो इस तरीके से ये पेस्ट बन गया है, स्मूथ सा पेस्ट मैंने बना लिया है। अब क्या करेंगे दोस्तों, अब लेंगे एक कढ़ाई और इसको रख देते हैं गैस पर। गैस पर रखकर आपने इसमें डालना है एक चम्मच देसी घी। हम इस रेसिपी को पूरी तरह से हेल्दी बना रहे हैं, तो आपने हेल्दी हेल्दी चीजें ही यूज करनी है। देसी घी लिया है और गर्म होने पर दोस्तों आपने इसमें डाल लेना है खजूर वाला पेस्ट, ताकि ये भी थोड़ा सा भुन जाए हमारा। थोड़ा सा आपने रोस्ट करना है इस तरीके से। अब ये रोस्ट हो चुका है दोस्तों। अब आपने क्या करना है, इसमें डाल लेते हैं अपने मूंगफली और तिल वाला जो हमने पाउडर बनाकर रखा था, वो डाल लेना है। दोस्तों, ये रेसिपी इतनी हेल्दी बनने वाली है कि आपकी अनेक बीमारियों में ये काम आएगा। आपको थकान रहती है, वो थकान दूर होगी। सिर दर्द रहता है, कमर दर्द रहता है, टांगों में दर्द रहता है या कोई और कमजोरी है, तब आपकी सारी कमजोरी दूर हो जाएगी। एक बार बनाकर जरूर देखें आप इस रेसिपी को। बिना गुड़, बिना मीठा, बिना चीनी, बिना चाशनी, कितने हेल्दी लड्डू है ये, आप सोच भी नहीं सकते। तो इस तरीके से आपने डालकर मिक्स कर लेना है इन सारी चीजों को। और डाल लेते हैं इसमें वही तिल जो हमने बचा कर रखे थे, जिसका हमने पाउडर नहीं बनाया है, और उन्हें भी इस तरह से मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। आप चाहे तो दोस्तों इस रेसिपी में बादाम वगैरह का भी यूज कर सकते हैं, वो भी आप रोस्ट करके ही लें। तो जो भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। तो जाती जाती ठंड में आप जरूर बनाना इस रेसिपी को, बहुत ही बढ़िया लड्डू बनेंगे और इम्यूनिटी आपकी बेहतर बनेगी। तो इस तरीके से दोस्तों हमने मटेरियल रेडी कर लिया है लड्डू बनाने का। अब हम इसे दो तरीके से बनाएंगे। पहले तरीके से बना लेते हैं। पहले इसमें से लेना है थोड़ा सा पोर्शन और हाथ पर लगा लेना है आपने थोड़ा सा घी, और इस तरीके से आपने लड्डू बनाने हैं, जैसे हम नॉर्मल लड्डू बनाते हैं बस वैसे ही। तो देखिए दोस्तों, मैं दिखा रही हूँ आपको, इस तरीके से आपने लड्डू बनाने हैं। तो मैंने ये सारे लड्डू तैयार कर लिए हैं। अब ये तो रहे डायबिटिक पेशेंट के लिए कि डायबिटिक पेशेंट कैसे यूज कर सकते हैं लड्डू को। उनका भी मन करता है खाने का मीठा, लेकिन लेकिन इसमें कोई दोस्तों मीठा वैसा नहीं है। जो भी है दोस्तों नेचुरल मीठा है, बहुत ही बढ़िया है। डायबिटिक पेशेंट को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तो इस तरीके से आपने लड्डू बनाकर रख लेने हैं और डायबिटिक पेशेंट ले सकते हैं, बच्चे भी ले सकते हैं इसको और बड़े जो भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि डायबिटिक पेशेंट ही इनको खाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार बनाकर जरूर देखना। ये लड्डू दोस्तों इतने सॉफ्ट बने हैं ना, देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ, बहुत बढ़िया टेक्सचर है और खाने में लाजवाब। आप एक बार बनाकर जरूर देखना। अब दोस्तों क्योंकि इन लड्डू को बच्चे खाते हुए आनाकानी करेंगे, वो कहेंगे इसमें तो मीठा ही नहीं है, चीनी नहीं है, गुड़ नहीं है, तो उनके लिए हम एक अलग से रेसिपी बना रहे हैं। हमने क्या करना है, हमने लेना है एक पैन, पैन में थोड़ा सा पानी डाल लें और उसके ऊपर एक बाउल रख ले कांच का। तो इसमें डाल लेते हैं हम चॉकलेट काट कर इस तरीके से। ये 200 ग्राम चॉकलेट ली है मैंने और इसको हम मेल्ट करेंगे। तो देखिए दोस्तों ये मेल्ट हो चुकी है, बिल्कुल अच्छे से स्मूथ सा पेस्ट बन गया है। अब क्या करेंगे, आपने लेना है एक एक लड्डू और इसमें डिप करते जाएं। डिप करके दोस्तों आपने कहाँ रखना है, किसी बर्तन में आप पॉलीथीन लगा लें, उस पॉलीथीन पे आपने ये लड्डू लगाने हैं, क्योंकि जब ये सूख जाएंगे ना तो लड्डू बिल्कुल आसानी से उतर जाएंगे, नहीं तो वहां से आपकी चॉकलेट हट जाएगी अगर आप सिंपल से बर्तन पे लगाते हैं इसको। या फिर दोस्तों घी से ग्रीस करके थाली वगैरह को उसमें भी आप इसे रख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपने सारे लड्डू को कर लेना है, यानी जितने भी आप लड्डू करना चाहते हैं, बच्चों के लिए अलग से प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो इस तरीके से आपने लड्डू पे चॉकलेट लगा लेनी है। तो चॉकलेट लगा के दोस्तों ये कुछ इस तरीके से हो जाएंगी। देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको। अब इनको दोस्तों 10 से 15 मिनट ऐसे ही छोड़ दें, क्योंकि चॉकलेट जो है वो सूख जाएगी। सूखने के बाद मैं आपको दिखाऊँगी। तो देखिए दोस्तों 15-20 मिनट हो चुके हैं। अब इनको अलग कर लेते हैं इस बर्तन से। तो ये देखिए दोस्तों, बड़ी ही आसानी से ये निकल जाएँगे। ये देखिए, जो फालतू की चॉकलेट इस तरह से चिपकी है वो सीजर से आप कर लें इस तरीके से। तो बहुत ही बढ़िया, टेस्टी और देखने में सुंदर लड्डू बन गए। ये ये रहे बच्चों के लिए स्पेशल। तो चाहे तो आप चॉकलेट वाले लड्डू बना लें या फिर बिना चॉकलेट के बना सकते हैं। कोई मीठा नहीं है इसमें, कोई गुड़ नहीं, कोई चीनी नहीं, कोई चाशनी नहीं। बहुत ही हेल्दी लड्डू बने हैं। इस तरीके से दोस्तों आप जाती जाती ठंड में बनाकर ज़रूर देखना। ठंड में भी आप बनाकर रख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी हैं। एक बार बनाकर ज़रूर देखना इन लड्डू को, बहुत ही मस्त बने हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप लड्डू कब बना रहे हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक धन्यवाद।